हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है। देखिएगा आज की दो बड़ी न्यूज़ है, एक आपकी यूपी टेट एग्जाम को लेकर और दूसरी यहाँ पे डीएलएड एडमिशन को लेकर। डीएलएड में जो एडमिशन की प्रक्रिया शुरू होगी वो जुलाई के बाद शुरू होगी और अच्छी खुशखबरी आप सभी के लिए। और भाई देखिएगा दूसरी जो न्यूज़ है यहाँ पे यूपी टेट की परीक्षा से संबंधित है, उसको भी हम देखेंगे और अच्छे से यहाँ पे देखेंगे कि किस प्रकार से आप पहली बार में टेट का एग्जाम जो है सेल्फ स्टडी से क्लियर कर सकते हैं। चलेगा तो यहाँ पे ये सिलेबस है, इसको हम बाद में डिस्कस करेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यूपीटीटी पर भी जो है कोरोना का लग सकता है ग्रहण। देखिएगा आपका जो एग्ज़ाम है यूपी टेट का, ये आपका 25 जुलाई को बोला था कि 25 जुलाई को होगा, लेकिन हालात जो है बिल्कुल भी सही नहीं है। ये तो निश्चित है कि आपकी जो ये परीक्षा तिथि है यूपी टेट की, इसको जो है आगे ज़रूर बढ़ाया जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा 2020 पर भी जो है कोरोना संकट का ग्रहण लगने के आसार है। कोरोना संक्रमण जिस तरह से जो यहाँ पे बढ़ रहा है, तो यहाँ पे 11 मई को विज्ञापन और 18 मई से ऑनलाइन आवेदन शुरू हो पाना मुश्किल है। और यहाँ पे अगले सप्ताह स्थिति स्पष्ट करेगा। एनआईसी में अफसर व कर्मचारी संक्रमित है, उसमें आवेदन प्रक्रिया टालने की नौबत है। ज्ञात हो कि परीक्षा जो है 25 जुलाई को प्रस्तावित रही है, तो यहाँ पे ये आगे जरूर बढ़ेगी इसमें। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बेसिक शिक्षा विभाग ने 15 मार्च को यूपीटीटी 2020 के आयोजन की समय सारणी तय करते हुए शासनादेश जारी किया था। इसके लिए जो है 11 मई को विज्ञापन प्रकाशित करने के निर्देश थे। और यहाँ पे आगे दिया है कि आपका जो है प्राइमरी वाला जो ये पेपर होता है ये आपका सुबह में होता है, और ये आपका जो है जूनियर वाला होता है आपका शाम को, ये इसमें दिया है। तो इसमें हम सिलेबस देख लेते हैं प्राइमरी और जूनियर का। और ये देखिएगा भाई, जो पिछली बार भी कोरोना की वजह से जो है एग्ज़ाम नहीं हो पाया था टेट का, इसीलिए जो है आगे इसको बार बार इसको बढ़ाया गया। और यहाँ पे देखिएगा इस बार का जो टेट की जो परीक्षा होगी वो बहुत ही खास होगी, क्योंकि देखिएगा जो प्राइमरी में जो भर्ती आएगी तो उससे पहले एक बार टेट या सी टेट जरूर होगा। तो टेट की ये जो परीक्षा होगी आप इसमें अच्छे से मेहनत करिएगा। और देखिएगा यहाँ पे ये जो आपका जो प्राइमरी का जो सिलेबस है ना, देखिएगा जो प्राइमरी का सिलेबस है और आपका शिक्षक भर्ती के लिए आपका जो सुपर टेट होगा उसमें सुपर टेट में 150 क्वेश्चन होते हैं, यहाँ पे भी 150 क्वेश्चन है, लेकिन इसका सीधा सीधा 100 क्वेश्चन सुपर टेट में आता है। उसमें देखिएगा हिंदी का उसमें सुपर टेट में यहाँ पे आपका टेट में रहेगा हिंदी का 30, वहाँ पे सुपर टेट में रहता है आपका 20। यहाँ पे देखिएगा संस्कृत में भी आपका 30 रहता है, सुपर टेट में आपका 10 क्वेश्चन आएगा, इंग्लिश का सुपर टेट में 10 क्वेश्चन आएगा, और बाल विकास शिक्षण और आपका जो है जीवन कौशल से संबंधित वहां पे 30 क्वेश्चन आएगा। तो इसको आप टेट की परीक्षा न मान के आप सुपर टेट के लिए जो है अच्छे से तैयार करिएगा। और पर्यावरण के वहाँ पे आएंगे आपके 10 क्वेश्चन, जीएस वगैरह को लेके, पॉलिटी भी आएगा इसमें, यहाँ पे आपका टेट के अंदर बायो भी आएगा और वहाँ पर भी आएगा भाई, कम से कम 10 से 12 क्वेश्चन वहाँ पे आता है इसमें जीएस का, और गणित का आएगा सुपर टेट में 20 क्वेश्चन। तो आप टेट की परीक्षा के साथ साथ सुपर टेट की तैयारी आप कर सकते हैं।
तो भाई आपको जो है अभी से लग जाना अपनी तैयारी में टेट और सुपर टेट के लिए। और टेट और सुपर टेट की परीक्षा में कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। यहाँ पे देख लेते हैं आपका जो प्राइमरी का सिलेबस है। देखिएगा तीस तीस क्वेश्चन आएंगे, पांचों पोर्शन से आपका 150 क्वेश्चन हो जाएगा, निगेटिव मार्किंग नहीं है यहाँ पे। देखिएगा हिंदी का तीस क्वेश्चन आएगा, संस्कृत का यहाँ पे जो है दूसरा यहाँ पे लैंग्वेज आपकी आएगी, संस्कृत, इंग्लिश, उर्दू में से कोई आप एक लैंग्वेज ले सकते हैं। बाल विकास से भी आपका तीस क्वेश्चन आएगा, पर्यावरण से आपका तीस क्वेश्चन आएगा, गणित से भी आपका जो है तीस क्वेश्चन आएगा। ये जो पर्यावरण वाला पार्ट है इसमें तीन चार पोर्शन आपके अलग अलग सब्जेक्ट आएंगे। एक ईवीएस आएगा, एनवायरमेंटल स्टडीज, इसमें ज्योग्राफी वाले कुछ टॉपिक है, नदियाँ, पर्वत, पहाड़, इसमें आपका जलप्रपात वगैरह ये सब आएगा। इसके बाद आपका जो है बायो से क्वेश्चन आएगा, सात आठ क्वेश्चन बायो से, पॉलिटी से आता है आपका सात आठ क्वेश्चन, और यूपी स्पेशल। तो ये एक बड़ा पोर्शन आपका ईवीएस वाला जो है अच्छे से इसको तैयार करिएगा, अभी से तैयारी में लग जाइए, नोट्स बनाइए प्रत्येक सब्जेक्ट का, आपके पास समय काफ़ी है। और ये आपकी जो परीक्षा है ना ये यूपी टेट की, ये जुलाई के बाद ही आपकी होगी। और जूनियर का सिलेबस देखिएगा यहाँ पे भाई, ये आपका तीन पोर्शन ये तो बिल्कुल सेम टू सेम है आपका। देखिए हिंदी आपका तीस क्वेश्चन, एक लैंग्वेज आपका कोई भी एक लैंग्वेज, बाल विकास का, यानी कि नब्बे क्वेश्चन तो सेम टू सेम आपका जो प्राइमरी में रहेगा वही सिलेबस है। इसके बाद यहाँ पे साठ क्वेश्चन चेंज हो जाएगा आपका। अगर आपने बीए किया है या आपने जो है कॉमर्स से जो है आपका बीकॉम किया है, यानी कि आपका बीकॉम किया है, तो आप साठ क्वेश्चन जो सोल्व करोगे यहाँ पे आप हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स या और विविध आप जी के यहाँ पे सोल्व करेंगे। अगर आप जो है बीएससी एग्रीकल्चर से है या आपने बीएससी मैथ, बीएससी बायो से किया है, तो आप यहाँ पे साठ क्वेश्चन जो सोल्व करोगे वो आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो और मैथ के सोल्व करोगे। अगर आपने बीएससी होम साइंस से किया तो आप जो है कला वर्ग वाले जो साठ क्वेश्चन आएंगे वो आप उनको सोल्व करेंगे। तो आपको अच्छे से ये आपका जो सब्जेक्ट है साठ नंबर का, ये भी अच्छे से तैयार करना है। और अगली जो वीडियो आएगी हमारी वो टेट के आपके जो भी आपके पांचों सब्जेक्ट है प्राइमरी और जूनियर में, उनके अलग-अलग कौन-कौन से उनमें टॉपिक है, तो वो वीडियो आएगी, उसमें अच्छे से आप जो है पूरा टॉपिक वाइज आपको नोट्स तैयार करना है और अच्छे से तैयारी में लग जाइएगा भैया आप।